Hello and welcome back to my channel Sanjha Dastarkhwan. आज मैं अपने दस्तरखान में पेश करने जा रही हूँ साउथ इंडियन स्टाइल चटनी, वो भी दो तरीके की, जिसको हम इंजॉय कर सकते हैं Idli, Dosa, वड़ा या और भी बहुत सारे जो साउथ इंडियन स्नैक्स हैं उनके साथ। तो आइए देख लेते हैं हमें इसको किस तरह से तैयार करना है। तो चलते हैं हम पहले फर्स्ट वेरिएशन में, जो कि हम लाल चटनी तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। इसको बहुत अच्छी तरह से वॉश करने के बाद इसको रफली चॉप कर लेंगे। और एक हमें मीडियम से थोड़ी सी छोटे साइज़ की प्याज लेनी है। इसको छीलने के बाद इसको भी हम रफली चॉप कर लेंगे।
1 इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है मैंने, जिसको मैंने छीलने के बाद वॉश करके इसको रफली चॉप कर लिया है। और साथ में 3 लहसुन की कलियां ली हैं, जो कि मैंने बड़े साइज़ की ली हैं। अगर आपकी छोटी लहसुन की कलियां हैं तो आप तकरीबन 8 से 10 ले लीजिए।
और साथ में मैंने यहाँ पे 6 लाल सूखी हुई मिर्च ले ली है, जिसको मैंने वॉश करके रख लिया है, उसकी डंडियाँ निकाल दी हैं। और साथ में एक हरी मिर्च ले ली है। अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च है तो आप उसको भी डाल सकते हैं, पीसने के बाद उससे कलर बहुत अच्छा आ जाएगा। और साथ में मैंने यहाँ पे 1.5 इंच के नारियल का टुकड़ा ले लिया है, जो कि कच्चा नारियल है। इसको भी मैं छोटे छोटे पीस में काट देती हूँ। और चटनी को पीसने से पहले हम थोड़ा सा सारे इंग्रेडिएंट्स को फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने एक पैन चढ़ा दिया है चूल्हे पर और उसमें तकरीबन 1 टेबल स्पून मैंने नारियल का तेल डाला है, जो कि वहाँ पे ट्रेडिशनल है और मोस्टली सभी रेसिपीज़ में नारियल का तेल ही इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप कोई भी कुकिंग ऑयल डाल सकते हैं। इसमें मैंने लहसुन और अदरक डाल दिया है और साथ में ही जो प्याज हमने चॉप करके रखी थी वो भी इसमें ही डाल देंगे। इनको हल्का सा फ्राई कर लेंगे, हमें बहुत ज़्यादा इनको ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा फ्राई कर लेना है ताकि इसमें अच्छा सा टेस्ट आ जाए। लाल और हरी मिर्च है, इसको भी हमें साथ में ही डाल देना है। बस इसको हल्का सा फ्राई कर लेते हैं। हमें इसे जब तक फ्राई करना है जब तक कि इसमें से मसालों की खुशबू ना आने लगे थोड़ी सी, और जो प्याज है वो थोड़ी सी ट्रांसपेरेंट ना हो जाए, यानी कि सॉफ्ट ना हो जाए। बस जैसे ही इसमें प्याज सॉफ्ट हो जाए तो हम इसमें टमाटर डाल देते हैं। और टमाटर डालने के बाद हम इसमें साथ में ही नमक डाल देते हैं ताकि जो टमाटर है फ्राई के साथ साथ जल्दी सॉफ्ट भी हो जाए। इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद ढक देंगे और ढक के थोड़ी देर के लिए हम इसको पका लेंगे। और इसको मैंने तकरीबन 3 से 4 मिनट ढक के पकाया है। सारे इंग्रेडिएंट्स सॉफ्ट हो चुके हैं और बिल्कुल लास्ट में हम इसमें नारियल डाल देते हैं। इसको हम बाद में भी डाल सकते हैं पीसते टाइम, लेकिन मैं इसको डाल देती हूँ ताकि वो भी साथ में ही थोड़ा सा फ्राई हो जाए। 1 से 1.5 मिनट मैंने नारियल को भी फ्राई कर लिया है साथ में ही। अब इसको हम ठंडा कर लेंगे और ठंडा करके हम इसको फाइन पीस लेंगे।
और ये मैंने चटनी को यहाँ पे बिल्कुल पीस लिया है। आप चाहें तो इसको थोड़ा सा दरदरा पसंद करते हैं तो आप थोड़ा सा दरदरा भी इसको पीस सकते हैं। और जो चटनी है बहुत ही मज़ेदार बनके तैयार हुई है और इसमें से जो खुशबू आती है बहुत ही सोंधी सोंधी खुशबू आती है। इसको हम साउथ इंडियन स्नैक के साथ साथ पर्सनली मैंने इसको पराठे के साथ भी सर्व किया था, तो उसके साथ भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा था। तो आप भी इस चटनी को ट्राई कीजिए और इन्जॉय कीजिए और अपने फीडबैक्स मुझे ज़रूर दीजिए। और अब तैयार करते हैं हम सेकंड वेरिएशन, जो कि है नारियल की चटनी। नारियल की चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा कच्चा नारियल लिया है और इसको मैं छोटे छोटे पीस में काट देती हूँ ताकि ये ईज़िली पिस जाए। और 1.5 इंच का अदरक का टुकड़ा है जिसको मैंने अच्छी तरह से वॉश करने के बाद इसके छिलके निकाल लिए थे और इसको भी मैं रफली काट के इसमें ही शामिल कर देती हूँ। और मैं इसमें 3 हरी मिर्च डाल रही हूँ जिसको मैंने वॉश करने के बाद इसकी डंडी वगैरह सब निकाल ली है और इसको रफली चॉप कर देती हूँ। और आप इसकी क्वांटिटी अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। ये थोड़ी सी तीखी कम होती है तो 3 जो मिर्च हैं वो काफ़ी हैं इसमें, आप चाहे तो इसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। और साथ में ही मैंने यहाँ पे तकरीबन 1 टेबल स्पून भर के मैंने भुने हुए चने लिए हैं। आप भुनी हुई चने की दाल भी ले सकते हैं, इससे बहुत अच्छा सा सोंधापन आ जाता है। जो ट्रेडिशनल जो नारियल की चटनी है उसमें ये शामिल किया जाता है। और इसमें मैं सिर्फ तकरीबन 5 से 6 पत्ते पुदीने के डाल रही हूँ, बहुत हल्के से फ्लेवर के लिए। बस ध्यान रहे कि इसमें पुदीने की जो क्वांटिटी है वो ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। और इसी तरह से मैं धनिया के भी कुछ ही पत्ते डाल रही हूँ और इसको मैं डंडे के समेत डाल रही हूँ क्योंकि इसमें भी थोड़ा फ्लेवर और अच्छा सा आ जाएगा। ध्यान रहे पुदीने और जो धनिया की क्वांटिटी बहुत कम होनी चाहिए, बहुत हल्की सी खुशबू के लिए, इसलिए हमें बहुत ख्याल से दोनों चीज़ों को डालना है। और साथ में ही मैं इसमें 1 टीस्पून इमली डाल रही हूँ जिसमें से मैंने बीज निकाल रखे हैं, इसके अंदर ही हम शामिल कर देते हैं। सभी चीज़ों को हमने जार में शिफ्ट कर लिया है पीसने के लिए। और इसी के अंदर हम डाल देते हैं हाफ टी स्पून चीनी और 1 टीस्पून नमक। इसमें जो मिर्च, नमक और खट्टा सबका जो एक बैलेंस्ड फ्लेवर होना चाहिए। चीनी भी हमें बहुत ही कम क्वांटिटी में डालनी है कि इसमें हल्का सी मिठास आ जाए बस। पहले ये मैं इसको ड्राई ही पीस लेती हूँ ताकि ये आसानी से पिस जाए। और उसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसको बारीक पीस लेंगे। मैंने इसमें तकरीबन 200 ml पानी डालकर इसका एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लिया है और मैंने इसे थोड़ा गाढ़ा रखा है। आप अपनी पसंद से इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर सकते हैं। और पीसने के बाद इसमें आप थोड़ा सा नमक और मिर्च है जो अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो नारियल की चटनी को हम कर लेते हैं सर्व। और इसके लिए हम बहुत ही मज़ेदार सा तड़का तैयार करते हैं जिससे कि जो नारियल की चटनी है उसका टेस्ट बढ़ जाएगा। तड़का तैयार करने के लिए मैंने एक पैन लिया है और उसको चूल्हे पे चढ़ा दिया है और इसमें मैंने 1 टेबल स्पून कोकोनट ऑयल डाला है, यानी कि नारियल का तेल डाला है। अगर आपके पास नहीं है तो आप कोई भी इसमें ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं। और 2 पिंच मैंने इसमें हींग डाल दी है और हींग डालने के बाद मैंने इसमें हाफ टी स्पून सरसों के दाने डाल दिए हैं।
और साथ में ही इसमें 1 टीस्पून हम धुली हुई उड़द की दाल डाल देते हैं। दाल मैंने भिगाई नहीं है, नॉर्मल इसको वॉश करने के बाद मैंने इसको डाल दिया है। दाल और जो सरसों के दाने हैं उसको थोड़ा सा फ्राई होने देंगे। जब हल्का सा फ्राई हो जाएगा कुछ सेकंड के लिए, उसके बाद हम इसमें 3 लाल सूखी हुई मिर्च तोड़कर डाल देते हैं। मिर्च को भी फ्राई होने देंगे। जब मिर्च है जो हल्की हल्की फ्राई हो जाएगी, इसमें सोंधापन आने लग जाएगा। उसके बाद हम इसमें तकरीबन 10-12 कड़ी पत्ता डाल देंगे। मेरे पास स्टोर किया हुआ ड्राई कड़ी पत्ता है, अगर आपके पास फ्रेश है तो वो डालें, वो ज़्यादा बेहतर है।
और जैसे ही हम कड़ी पत्ता डालेंगे इसमें बहुत अच्छी सी खुशबू आने लग जाएगी। बस एक बार हम मिक्स करेंगे और इसके बाद हमारा तड़का तैयार है। इसको हम चटनी में डाल देते हैं और हमारी नारियल की चटनी बिल्कुल तैयार है। इसमें तड़का लगाने से इसका टेस्ट 2 गुना हो जाता है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार, दोनों वेरिएशन हमारे साउथ इंडियन स्टाइल बिल्कुल रेडी है। अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिए फैमिली फ्रेंड के साथ। और अगर आप Sanjha Dastarkhwan में फर्स्ट टाइम आए हैं तो आपसे मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, वन टाइम सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इंशाल्लाह मैं जल्द ही हाजिर होंगी इसी तरह की एक और वीडियो लेकर। तब तक के लिए टेक केयर।